जदयू के संसदीय बोर्ड के अध्यक्ष उपेंद्र कुशवाहा ने एक बड़ा फैसला लिया है। दरअसल उपेंद्र कुशवाहा का दिल्ली दौरा काफी महत्वपूर्ण था और इसी बीच खबर निकलकर सामने आ रही है, उपेंद्र कुशवाहा दिल्ली से पटना लौट चुके हैं। पटना लौटते ही उपेंद्र कुशवाहा ने चिट्ठी निकाल दी है और इसके जरिए अब उपेंद्र कुशवाहा कल एक बड़ा फैसला लेंगे। दरअसल जदयू में उपेंद्र कुशवाहा ने हिस्सेदारी मांगी और मुख्यमंत्री नीतीश कुमार से अपना हिस्सा देने की बात कही। उसके बाद जनता दल यूनाइटेड की तरफ से आधिकारिक रूप से उपेंद्र कुशवाहा पर हमला किया गया। वहीं उपेंद्र कुशवाहा का मानना है कि वो जदयू के नेता हैं, जनता दल यूनाइटेड के कार्यकर्ताओं के साथ उनका भी सम्मान जुड़ा हुआ है। कार्यकर्ताओं का सम्मान जदयू में नहीं होता है और उपेंद्र कुशवाहा संसदीय बोर्ड के अध्यक्ष हैं, उनका सम्मान नहीं होता है। अब ऐसे में उपेंद्र कुशवाहा ने कल एक प्रेस कॉन्फ्रेंस बुलाई है जिसमें सभी बातों को रखेंगे। चर्चा यह है कि दिल्ली से उपेंद्र कुशवाहा की भारतीय जनता पार्टी के साथ लंबी बातचीत हुई है। इस बातचीत के बाद उपेंद्र कुशवाहा पटना लौटते ही जब ये ऐलान किए कि उन्होंने कल प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कई मुद्दों पर बात करने की और मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और जनता दल यूनाइटेड में हिस्सेदारी को लेकर आगे का जो प्रोसेस है वो करने जा रहे हैं, तो कहीं ना कहीं जदयू के अंदर खेमे में एक बार फिर से हलचल मच गई। जनता दल यूनाइटेड आधिकारिक तौर पर कल उपेंद्र कुशवाहा का इंतजार करेगा। बात की जाए तो उपेंद्र कुशवाहा भले ही जदयू के नेता अपने आप को बता रहे हैं, लेकिन जनता दल यूनाइटेड के जो लोग हैं वो उपेंद्र कुशवाहा को अब मानते हैं कि वो जदयू से बाहर हो चुके हैं। उपेंद्र कुशवाहा जदयू में हैं और मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को मजबूत करना चाहते हैं। साथ ही जदयू के कई नेताओं का मानना है कि उपेंद्र कुशवाहा जनता दल यूनाइटेड को कमजोर कर रहे हैं। एक तरफ जहां राजद और जनता दल यूनाइटेड के डील की बात चल रही है, वहीं दूसरी तरफ मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और उपेंद्र कुशवाहा के बीच डील की बात चल रही है। बड़ा सवाल यही उठता है कि आखिर दोनों व्यक्ति किस डील को छुपा रहे हैं, आखिर बातचीत क्या हुई थी। तो ऐसे में अब तो उपेंद्र कुशवाहा कल सब कुछ स्पष्ट करेंगे ही, लेकिन आज की जो तस्वीरें हैं वो तो स्पष्ट है। उपेंद्र कुशवाहा ने एक बड़ी बैठक भी बुलाई है अपने आवास पर और कल प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे जिसके जरिए कुछ बड़ा ऐलान कर सकते हैं।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो Subscribe बटन दबा के चैनल के Subscribe कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।